मैं हूँ चंगेज खान अगर दुनिया में सबसे कुर बरवर राजा की बात की जाए तो सबसे पहले मेरा ही नाम आएगा क्योंकि मैंने लाखों लोगों की जाने ले तभी तो मेरा नाम दुनिया में बिख्यात है मैं एक बरवर क्रूर समराज विस्तारक के रूप में दुनिया में परसिद्ध हुआ मैंने लाखों लोगों का खून बहाया हजारों माओं की गोदि सुनी कर दि लाखों बहनों को विद्वा बना दिया तभी तो मैं बिख्यात हुआ चंगेज खान के नाम से जी हाँ दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूँ चंगेज खान के जो दुनिया में मस्वूर है अपनी बरवरता के लिए अपनी क्रूर समराज विस्तार के लिए तो शुरू करते हैं इस विडियो को आईए 1162 इसवी में मंगोलिया के उतरी भाग में चंगेज खान का जन्म हुआ था उसके पिता का नाम येसु जेई था चंगेज खान के परिवार में कुल तीन सगे भाई एक सगी बहन एवं दो सेतो सोतेला भाई था कुल मिला कर यही उसका परिवार था चंगेज खान का पिता येसु जेई कियात कवीले का मुखिया था चंगेज खान का जीवन बचपन में बहुत ही कठिनाईयों से बीता था चंगेज खान की साधी फिर दोस के साथ हुई थी जिसे विवार के बाद ही अफरन कर लिया गया था चंगेज खान को अपनी पत्नी को छुराने के लिए भी लराई लरनी परी थी इतनी बिशम परिस्थितियों के बाद भी वो एक समराज बिश्टारक के रूप में आगे बढ़ा जमुका जो अरंभ में तेमूजीन अर्थाथ चंगेज खान का मित्र था बाद में दोनों में सत्रुता हो गई थी तेमुजिन यानि की चंगेज खान ने जमुका को हराया अपने कबीलों को संगठित करना शुरू किया चंगेज खान ने बारो सो छो में इस भी में उसने जमुका और नेमन लोगों को हराकर एक प्रभावसाली विक्ति के रूप में उभरा चंगेज खान पैदाइस दक उसके दाहिने हाथ पर एक पैदाइसी खून का धपा था जो कि उसके कुरूरता का निसानी था उसके बरते प्रभाव को देखते हुए उसे मान्यत्या दिया गया उसे चंगेज खान या समुद्री खान की उपाधी के साथ ही महानायक गोशित कर दिया गया पुरिलताई से मानता है मिलने तक वह मंगोलों की एक सुसंगठित सैना त्यार कर चुका था सन बारसो अठारा में उसने कराखिता को पराजित किया इसी दोरान अनेक समराजियों को भी उसने पराजित किया जिसमें परमुक है ओटार, बुखारा, समरकन, बल्क, हेराद के सैना ने मंगोलों के समच समर्पन कर दिया जो समर्पन नहीं किया उसका मंगोलों ने विद्ध्वन्स कर दिया और लाखों लोगों का बद किया इसी दर्मियान गजनी और पेसावर को हराने के बाद वह भारत की और कूच किया ख्वारिज्म बंस के सासक अलाउदीन महमूद को कैस्पियन सागर की और खदेर कर भगा दिया वहीं अलाउदीन महमूद की मिर्तु भी हो गई अलाउदीन महमूद का उत्रा अधिकारी था जलाल उद्दीन चंगेज खान के डर से जलाल उद्दीन गजनी की और भाग गया फिर बाद में उसने दिल्ली के सुल्तान इल्तु तमिश से सहायता की याजना की किन्तु इल्तु तमिश ने सहायता देना से मना कर दिया क्योंकि वो चंगेज खान जैसे सक्ति साली समराट से दुस्मनी मोल लेना नहीं चाहता था इसी दर्मियान चंगेज खान अपने देश मंगोलिया वापस लोटने की सूच रहा था किन्तु उस समय में भीशन गर्मी थी और प्राकिर्टिक आवासन के भी उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं होने के कारण वो वापस लोटने के लिए मजबूर हो गया और उसके वापस लोटते ही चंगेज खान के आकरमन से भारत उस समय में बच गया चंगेज खान ने अपने जीवन का अधिकान समय युद में ही विताया और इस कुरूर अत्याचारी सासक का अंत बारसो 27 सिस्वी में हो गया था तो दोस्तों यह छोटी सी कहानी थी चंगेज खान के बारे में जिसने एक गरीब परिवार में जन्म लेकर एक समराज विस्तारक के रूप में बिख्यात हुआ वह अपनी कुरूरता एवन बरवरता के लिए जग पर सिद्ध है